ज़िंदगी के सफ़र में गुजर जाते हैं जो मकाम, वो फिर नहीं आते। अब ये भाजपा के लिए है कि कांग्रेस के लिए, अपने आप समझ जाइएगा। बस एक चीज़ हम चाहेंगे, भारत हमारा स्वर्णिम इतिहास रखा है और इसी तरह विकास की स्थिति को आगे बढ़े। दो युवा मेरे दोनों तरफ़ बैठे हैं, क्या कुछ इनके मन में, इनके मन की बात जरा जाने। हर दिन तो हम लोग सुनते ही हैं देश के प्रधानमंत्री के मन की बात। क्या नाम हुआ भैया?
मेरा नाम सुखसागर कुमार चौहान हुआ।
टीका तो बड़ा लंबा लगा है।
टीका तो छोटा है सर।
छोटा है।
जी।
अच्छा, क्या कुछ जय श्री राम का नारा रहेगा या वाकई करवट लेगा जनता?
नहीं, जय श्री राम का तो नारा रहना ही चाहिए देश में हमारे।
केवल प्रधानमंत्री?
नहीं नहीं, राष्ट्र हित के लिए हिंदू का सबसे जय श्री राम।
फिर आप लोग हिंदू मुस्लिम करने लगे। युवा होकर पढ़िएगा लिखिएगा आगे बढ़िएगा कि हिंदू मुस्लिम करिएगा?
नहीं नहीं, पढ़ाई के साथ अपना धर्म का भी रक्षा करना हमारा प्रथम उद्देश्य है हमारा।
इसको भी लेकर चलते हैं।
इसको भी लेकर
अच्छा, मोदी जी की राहुल जी?
ऐसे तो अभी तो मोदी जी ही हैं।
बाद में मन बदलेगा क्या?
नहीं नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं।
मोदी जी क्यों?
मोदी जी इसलिए हैं कि हमारे राष्ट्र हित के लिए बहुत अच्छा वो कार्य किए हमारे देश के लिए। इस
विपक्षी लोग बोलता है कि बड़ा फोटो खिंचाते हैं, कैमरा में रहते हैं और आम जनता से बड़ा कनेक्टिविटी इनका कम रहता है। राहुल जी पैदल यात्रा करते हैं, लोगों को गला लगा लेते हैं, ये कुछ नहीं नजर आ रहा आप लोगों को क्या?
नहीं, वो तो देखिए, उनका जो जो उनका जो अभी योजनाएँ जो चली, सीधे नीचे से नीचे तबके तबके हुए लोगों को मिला उनकी योजना।
मतलब बिचौलियापन खत्म हो।
बिचौलियापन तो ख़त्म हुआ ही है। जैसे मान के चलिए गैस का, मान के चलिए घर घर में गैस पहुंचाना, घर के मन के घर में जैसे महिलाएँ लोग जो बाहर जाती थी शौचालय करने के लिए, तो उसके लिए घर घर में व्यवस्था सुचारू रूप से किए हमारे मोदी जी।
मोदी जी किए। मोदी जी की राहुल जी?
मोदी जी ही इस बार तो होने चाहिए।
मोदी जी ही चाहिए। अच्छा, मोदी जी के अलावा दूसरा अगर प्रधानमंत्री बनाना हो भाजपा के तरफ से तो कौन हो?
हाँ मोदी। अभी तो इस समय में मोदी जी के अलावा हम जैसे नहीं कुछ कुछ नहीं दिखाई दे रहा है।
कुछ सुनाई नहीं देता आप लोगों को ना, कुछ दिखाई नहीं देता है। अच्छा, दो कारण बताइए जिससे मोदी जी का इतना समर्थन पूरे देश में और विश्वव्यापी समर्थन बढ़ा।
देखिए मोदी जी चाँद से लेके मंदिर तक हर जगह और हर युवा का पढ़ाई लिखाई और जो देखिए हम लोग यूथ से हैं तो हम लोग चाहते हैं कि वैकेंसी निकले, नौकरी हम लोग को चाहिए तो हर चीज़ वो दिए। अभी जो दो हज़ार ये कार्यकाल रहा पिछला कार्यकाल तो हम लोग यूथ को हर चीज़ मिला जो चाहिए था। अब हम लोग यही चाहते हैं कि अब इस जो चुनाव है इस चुनाव के बाद।
अच्छा, पुराना जो कांग्रेस इतना लंबा समय अपने देश में विकास, रेल, रोड, पानी, पुलिया, बिजली, नली, गली, रिसर्च सेंटर, वो सबको लेकर आप लोग पूरा भूल जा रहे हैं।
देखिए वो सब तो है आखिर मोदी अगर पिछला ये सत्तर साल में बीजेपी रहता तो क्या नहीं बनता ये सब जो आईआईटी है बीआईटी है, ये सब बनता, ज़रूर बनता। अब उस समय वैसा नहीं था मोदी लहर, वैसा बीजेपी का नहीं था शासन। अटल बिहारी वाजपेयी आए बीजेपी को लाए और देखिए अभी भी बन रहा है, ऐसा नहीं है कि अभी
ऐसा नहीं लगता कि भाजपा मार्केटिंग बहुत तगड़ा करती है, किसी भी चीज़ को बहुत प्रॉपर ढंग से सोशल मीडिया पर खास कर कास्ट करके रखना।
देखिए मार्केटिंग करती है अभी ऐसा इसलिए लग रहा है क्योंकि हर चीज़ का है वैसा, क्या बोलिएगा।
अच्छा वोट लेके पैसा देना चाहिए कि नहीं? क्या नाम हुआ आपका? आर्यन, वोट लेके पैसा देना चाहिए कि नहीं भाई?
नहीं।
अरे भैया, पैसा लेकर तो आदमी लोग घूम जाता है जहाँ
नहीं नहीं नहीं, ये गलत हो गया फिर। तो फिर आप अपना देश को खोखला कर रहे हैं और क्या कर रहे हैं?
अच्छा दल पैसे का बोलबाला राजनीति में रहता है,
वो तो बोलबाला तो रहता ही है।
ये बात मान रहे चौहान हाँ?
ये चीज़ मानते हैं, ये चीज़ मानते हैं।
आप लोग भी घूमेंगे,
हम लोग तो अभी तो अभी तो तय नहीं किए हैं अभी कि किनके पक्ष में हमको हैं?
पैसा लेके घूम जाएँगे। अच्छा पैसा लेके घूम जाएँगे अगर चौहान जी को कोई माल दे दिया बढ़िया तो।
नहीं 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 पैसा आज तक हम लोग ऐसा काम ही नहीं किए हैं।
हर आदमी तो यही बोलता है, घूम जाता है।
नहीं नहीं पैसा पैसे लेकर किसी को वोट नहीं नहीं ऐसा तो होना नहीं चाहिए हमारे समाज में हमारे समाज में ऐसा होना नहीं चाहिए।
अच्छा ऐसा होता है क्या? होना नहीं चाहिए, बिल्कुल। क्या चाहिए, कैसा हमारा सांसद कैसा हो
हमारा सांसद एक स्वच्छ हो कर्मठ हो हमारे बीच में काम करे।
और दिल में सबका जगह बनाए, ये बात तो होना चाहिए।
बिल्कुल बिल्कुल।
अच्छा एक सांसद के रूप में जब आप मोदी जी को देखते हैं और एक प्रधानमंत्री के रूप में जब मोदी जी को देखते हैं, जी कहाँ संतुष्टि ज़्यादा होती है?
मोदी जी रहते तो अच्छा ही रहता।
मैंने सीधा प्रधानमंत्री।
सीधा प्रधानमंत्री ही।
चलिए, हर युवाओं ने ठाना है मोदी जी को ही 2024 में प्रधानमंत्री बनाना है। मेरा नारा नहीं है, हो सकता है ये दोनों भाजपा के समर्थक हो, इसके कारण भी कह रहे हैं, लेकिन श्रीमान सवाल तो बनेगा। सवाल इसलिए बनेगा कि जिन वादों की खिलाफी आपने 2019 से 2024 के बीच में की, उनका क्या? अगर कम से कम कहीं कमी रह गई तो 2024 में वो सारी चीज़ें पूरी तो होनी चाहिए।
पूरी बिल्कुल होनी चाहिए। थोड़ी सी तो मान के चलिए भाजपा से लोग थोड़ा सा तो आक्रोश है ही। लोगों को यहाँ बेरोजगारी बढ़ी है। मगर इस बार पाँच साल हम लोग और मौका देना चाहते हैं कम से कम अच्छा करने के लिए।
अच्छा हर भाजपाई लोग को देखते हैं, दो ढाई साल वाला वो कोरोना काल का बात जरूर कहते हैं वो लोग, वो दो ढाई साल को बैकफुट में लेते हैं अपने आप को बचाने के लिए। क्या
नहीं तो वो उस समय तो हर एक चीज़ का दिशा गति सब तो रुकी गई थी।
सब रुक गया था?
सब रुक गई थी।
अच्छा आपसे अगर पूछे तो वो जो अढ़ाई साल का कार्यकाल रहा और उसके बाद अढ़ाई साल के कार्यकाल में जो विकास बनाया गया, इससे आम आदमी संतुष्ट दिखेगा और फिर वोट मोदी जी को देगा या राहुल जी को?
ज़रूर देगा मोदी जी को वोट, क्योंकि अढ़ाई साल के बाद आप देखिए क्या नहीं किए मोदी जी। हाँ, वो कोरोना लहर था, वो लॉकडाउन का लहर था, तो जनता के बीच में ये था कि कैसे पैसा आए, कैसे कमाए, रोज़गार ये घट गया था, लेकिन उसके बाद मोदी जी हर चीज़ में ये रोज़गार दिए और अढ़ाई साल के बाद वोट ज़रूर मोदी जी को मिलेगा और इस साल भी।
आश्वस्त है।
हाँ, यस।
चलिए 2024 की राजनीतिक सफर में श्रीमान हम लोग और भी जगहों पर युवा, बुजुर्ग, महिला, बच्चे सबसे मिलने की कोशिश करेंगे। खासकर ये पहले जो वोटर हैं उनसे जरूर मिलने की कोशिश करेंगे कि उनके मन में क्या कुछ चल रहा। सफर जारी रहेगा, तब तक आप बने रहें vyomtv पर अपने सहयोगी विवेक मोदक के साथ।
गिरिडीह, धनबाद, खासकर दो लोकसभा को लेकर हम लोग आपके समक्ष रखेंगे क्या सारी चीज़ें लोगों के बीच में चल रहा है। जय हिंद श्रीमान।